कौन बना बिग बॉस के घर का नया टाइम गॉड? जी हाँ, पिछले हफ्ते अरफीन था, इस हफ्ते अरफीन और रजत दलाल के बीच में कंपटीशन था कि दोनों में से कोई एक बनेगा नए हफ्ते का टाइम गॉड। और ऐसे में सैर से बड़ी अपडेट निकल के सामने आ चुकी है। जी हाँ, किसे बनाया गया है दोनों में से, क्योंकि आज के एपिसोड में आप देखोगे कि इनके बीच में ये चुनाव होता हुआ नजर आएगा, इलेक्शन होते हुए नजर आएंगे और घर वाले इन दोनों के लिए वोट करेंगे। देखो इनको क्या करना है, एक पॉडकास्ट सा सामने से सेट बना के रखा गया है, ठीक है। घर वाले सवाल पूछेंगे, करणवीर भी सवाल पूछेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ ये दोनों अपनी अपनी एक्सप्लेनेशन देंगे कि भैया मैं क्या कर सकता हूं और क्या नहीं कर सकता, मैं किसको एलिमिनेट कर सकता हूं और किसको नॉमिनेट कर सकता हूं, मैं घर को चलाने के लिए क्या क्या कर सकता हूं। और रजत बताएंगे कि जो पिछला टाइम गॉड था अरफीन, उसने क्या नहीं किया और मैं क्या सुधार कर सकता हूं। तो ये अपनी अपनी चीजें बताएंगे। वैसे ही अरफीन बताएंगे कि भैया ये तो सोता रहता है, घर को क्या चलाएगा, हाँ ये खुद टाइम पे नहीं उठ रहा तो क्या रूल फॉलो करेगा, तो वो उसके खिलाफ जाएगा, वो उसके खिलाफ जाएगा और घर वाले डिसाइड करेंगे। ऐसे में फैसला आ चुका है। मैं आपको पूरी अपडेट बताऊं तो यहां पर कौन बना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। लेकिन जैसे आपने कल के एपिसोड में देखा कि विवियन और रजत के बीच में टाई हो जाता है, अगर वहां पे टाई ना होता तो सीधे सीधे टाइम गॉड बना दिया जाता, ऐसा कुछ देखने को मिलता, लेकिन यहां पर वो टाई हो चुका था, मतलब दोनों के बीच में टाई हो गया। तो यहां से साफ है कि घर वाले रजत के कुछ खिलाफ भी है, कुछ साथ भी दे रहे हैं, कुछ खिलाफ भी है रजत के, और वही इस नए टास्क में देखने को मिला है। जी हाँ, लोगों ने यह सोचा कि अगर रजत बन गया तो रजत कहीं ना कहीं सारा घर है उसको अपने हिसाब से चलाएगा, अपने हिसाब से रूल बनाएगा और जिससे घर में अफरा तफरी मचेगी। तो कुछ उसके सपोर्ट में थे, कुछ उसके खिलाफ थे, और यही चीज लेकर भाई साहब दोनों को वोट मिले हैं। जी हाँ, अरफीन को कुछ लोगों ने पसंद किया कि पिछली बार ऐसा हुआ कि जब राशन नहीं दिया अविनाश ने, ठीक है, लेकिन यहां पर रूल बना दिया अरफीन ने, क्योंकि वो टाइम गॉड थे, उन्होंने रूल बना दिया कि भैया चूल्हा भी नहीं जलेगा। तो कहीं ना कहीं उसने कुछ फेयर फैसले लिए जिससे कि हमें राशन भी मिल पाया। तो घर वालों ने ये सब चीजें सोची और सोचने के बाद यहां पर जो वोट गए हैं अरफीन को आधे गए हैं और आधे वोट यहां पर गए हैं रजत दलाल को। जी हाँ, दोनों के बीच में टाई हो चुका है भैया। एक बार फिर से रजत दलाल ने दूसरा टास्क किया और उसी में भी उसको टाई देखने को मिला है, यानी रजत दलाल है वो ये टास्क नहीं जीत पाए, ना ही अरफीन जीत पाया। तो जो दोनों के बीच में टाई हो गया है, यानी कि इस हफ्ते टाइम गॉड नहीं है। अगर टाइम गॉड बिग बॉस बनाना चाहते हैं तो वो अपने हिसाब से बना भी सकते हैं, और इसलिए उन्होंने रजत को चुना कि रजत अगर बन गया तो रजत हंगामे खड़ा करेगा, लेकिन रजत नहीं बन पाया। हो सकता है कि बिग बॉस कन्फेशन रूम में बुलाकर सीधा पावर दे दे रजत को कि रजत बनते हैं टाइम गॉड। क्या टाइम गॉड को आप स्पेशली ऐसे समझ सकते हो कि ये घर का कैप्टन ही है, है ना। लेकिन यहाँ पर जिस तरह से अभी कोई नहीं बना है तो पावर अभी अविनाश के पास ही है घर में कि वो राशन अपने हिसाब से राशन देगा और अपने हिसाब से कंट्रोल करेगा। लेकिन टाइम गॉड अगर ना बना तो बिग बॉस के घर में हंगामे नहीं होंगे, तो बिग बॉस जरूर बनाएंगे टाइम गॉड। मुझे लग रहा है सीधा रजत को बना देगी, कोई ना कोई चीज टास्क छोटा मोटा करके। तो यहाँ पर दोनों के बीच में टाई हुआ है, यानी इस वक्त घर में कोई भी टाइम गॉड नहीं है। क्या बोलेंगे, किसे बनना चाहिए? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। देखो मेरे हिसाब से तो रजत को बन जाना चाहिए, क्योंकि घर में अपन को हंगामे देखने, एंटरटेनमेंट देखना है, है ना, तो रजत को बना देना चाहिए। देखते क्या होता है। आप हमें गाइज फॉलो कर ले, सब्सक्राइब कर ले, और गाइज मैं आपको फिर से बता दूं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर ले, वहां पे सबसे पहले मैं आपको अपडेट दूंगा नॉमिनेशन की। जी हाँ, घर में नॉमिनेशन होने वाला है, सबसे पहले मैं आपको अपडेट दूंगा कौन कौन नॉमिनेट हुआ है, तो जल्दी से फॉलो कर लेना।